देश में 95 फीसदी लोग 5% पर काबिज हैं, जो गरीब हैं वो 5% पर काबिज हैं, और जो 5% अमीर हैं वो 95% धन समपता पर काबिज हैं, दिल पर रखकर हाथ कहिए, मुल्क के आजाद है, कोठियों से मुल्क की मेयार को मता किये, असली हिंदोस्तान तो फुटपात पर आबा होती हूँ, है उनकी जील सी आके, है उनका चांद सा चहरा, मगर लाजिम हुआ बली, अभी तलवार पर लिखना है, मेरी एक फेस्बुक पोस्ट पर, जो मैंने निजाम उद्दीन, जो मरकस पर लगाई थी, उस पर यहां के पुलिस परसाशन को दिपकत हुई, और उन्हे मेरी समाज में एक नैतिक जिम्मेदारी है, कि मैं किसी भी घटना को, किसी भी ऐसे पोस्ट को, अपनी स्टेटस को, इस तरह से ना लगाऊं, जिससे समाज में वेमनस से हो, जिससे समाज में वेघटन हो, जिससे समाज में एक तबका, दूसरे तबके से हिकारत करें, या न नागरिक है मैंने निजामुद्दीन की पोस्ट लगाई थी उसमें सारे ऑथेंटिक डाटा थे जिसमें ये लिखा था कि किसी भी धर्मिस्थल पर हम किसी भी धर्मिस्थल पर शरण लेते हैं आम तोर पर जब लॉक डाउन हो जाता है तो उसमें गोल्डन टेंपल भी था उ फला जगा पर तो लोग फसे हुए हैं और फला जगा पर लोग छुपे हुए हैं तो ये बारीक सी जो नफरत की लाइन है इसको मीडिया बड़े ही शातिराना अंदाज से पेश कर रहा है ये सवाल मैंने नेशनल मीडिया पर उठाया था जहां तक धर्म की बात है तो मित् इसे अंधे मोड पर ले जाकर खड़ा कर दें जिससे उनकी जिन्दगी परभावित होती हूँ जो ओजा के चक्कर में आए वो किसी ऐसे धर्मादिकारी के चक्कर में आए जिससे उनकी जिन्दगी जो आसान होने की बजाए दोस्तों हमारे सिर में भी दर्द होता है तो प तिक जिम्मेदारी होती है कि हम समाज की पक्ष धरता रखें हम सरकार पर उस सवाल उठाते रहें सरकार की हर उस चीज पर सवाल उठाते रहें जिससे जनता की जिन्दगी आम जनता की जिन्दगी पर भावित होती हो जिससे lower तपका जो नीचे का तपका है जो hand to mouth है अपनी जिन्दगी जीने के लिए वो किसी भी तरीके से संघर्श करता है दो वक्त की रोजी रोटी गुजारता है हम उसके पक्ष की बात करें जब हम उन जो वन्चित तपका है जो शाशिये पर तपका है जो देश का 70% तपका है उन तपके पर जब कि ये आक्सफेम के भी आकड़े आते हैं कि 50 घरानों के पास 73% पूजी और संपता है देश की तो ऐसे में सवाल उठताना लाजिम हो जाता है कि कि किसी भी सरकार पर कि देश के वो वन्चित तपका है जो नीचे का तपका है जो रोज हैंटू माउथ है जिसके पास रोजी रोटी इसी आधार पर है कि शाम को कितना कमा के लाएगा और कितना आटा और घी और तेल लेगा तो हमने इसी पर सवाल खड़ा किया ये सवाल सरकार पर भी आ जाता है पंद्रा लाख लोग अगर वो एरपोर्ट पर नहीं रोप पाई तो वो दुनिया भर के और जो चीजें हैं उन पर क्या रोकने की छमता रखती थी हमारे हां हॉस्पिटिल्स नहीं है हमारे हा सवाल उठा रहे हैं सवाई करमचारी भी सवाल उठा रहे हैं स्वास्तिकर्मी भी सवाल उठा रहे हैं कि हमारा क्या होगा ऐसे में आम जंता का क्या होगा हमने मनजर देखे हैं हमने देखा है कौशामबी में आनन वियार में लालकुआ में गाजियाबाद में 15-20-20-20 लो उठाया मैं किसी भी धार्मिक अगर कहता हूँ कि चाहे हो मरकज हो चाहे हो गौल्डन डेमपल हो चाहे शेड़ी का साही बाबा हो वहाँ पर जहां पर भी लोग हैं वो अपनी धार्मिक परपस से आयवे लोग होते हैं तो सभी लोग परिशान और मजबूर और फसेवे बैठी है तसली के साथ लेकिन होकबारान का क्या करतवे है स्वास्ते मंतरी जी लूडों खेलते हो पाए जाते हैं कोई मंतरी रामेंट देखके फोटो अपने अपलोड कर रहा है ट्वीटर पर तो मैं कहता हूँ आपकी जिम्मेदारी है आप सड़कों पर उत्रे हुए ल बाजार पर लिखना बुलाकर फिकर रोटी की बुलाकर फिकर दुनिया की मुझको बिल्कुल नहीं भाता तुम्हारे प्यार पर लिखना है उनकी जील सी आखे हैं उनका चांद सा चेहरा मगर लाजिम हुआ बली अभी तलवार पर लिखना तो इसलिए हम बोलने के लिए ह वेवने से नहीं फिला रहा और मैं सरकार पर सवाल उठा रहा हूँ और फिलाल अपने मीडिया के पत्रकारों पर सवाल उठा रहा हूँ नेशनल मीडिया पर सवाल उठा रहा हूँ कि आप किस तरह से पत्रकारिता कर रहे हैं कि आप जहर घोल रहे हैं लोगों के बीच में ये हमारी देश की जनता है और कुल मिलाके हमारा तो मानना है कि दो तरीके की दिनिया में अबादी है एक गरीब है और दूसरा अमीर है अमीर को सब सुविधाय से है जो जाती है मिल जाएंगी पता है तो दुनिया में देश में 95 फीसदी लोग 5% पर काबिज हैं जो गरीब हैं वो 5% पर काबिज हैं और जो 5% अमीर हैं वो 95% धन समपता पर काबिज हैं ये distribution की कमी है इसको हम सवाल उठाते रहेंगे इसके लिए हम बात करते रहेंगे मनुशी की प्राथमिक्ताएं क्या है मनुशी की प्राथमिक्ता ये धर्म नहीं है मनुशी की प्राथमिक्ता सबसे पहली प्राथमिक्ता मनुशी की रोजी, रोटी, रोटी है पहली सबसे पहली रोटी और पानी है हम कहते रहें कि आप बिजली दीजिए, पानी दीजिए, हमें स्वास्ते दीजिए, स्वास्ते फ्री दीजिए, हमें सिक्षा दीजिए, हमें रोजगार दीजिए, हम और क्या चाहते हैं, यही तो चाहते हैं, आप यही कहके सप्ता में आते हैं, और सप्ता में आने के बाद क कोई भी अगर हिंदू मुस्लिम का खेल खेलता है तो हम उस पर आपत्ती जताएंगे, यह हमारा नैतिक अधिकार है और फर्ज भी है। रानी ने कहा था कि ब्रेड कम है, तो केक खाईए। यानी कहने का मतलब है कि आपको जनता के मूल जो दिक्कते हैं, उनकी बिल्कुल भी समझ नहीं है, आप एक दम समवेदन हीन है। तो विग्यान अपना काम करता है, आज की डेट में भी हम यह नहीं चाहते कि संक्रामक बिमारी है, कोई भी किसी के साथ फिजिकल डिस्टेंस बना के रखे, कोई बड़ी भारी बात नहीं, मैं नहीं चाहूँगा, कि आम बुखार भी अगर संक्रामक हो, और वो मुझे जाता कि आई-फ्लू हो, जिसे मरता नहीं आत्मी, सिर्फ आप कोई दिनों बाद दर्द कर दें, सही हो जाती है, लेकिन यह इतना बड़ा बिमारी है, जो पूरी दुनिया में है, और पूरी दुनिया से हमारे देश में भी आएगी, तो मैं चाहता हूँ सरकार इस पर पर जाता कि लोगों को वहाँ पर आराम से रख दिया जाता, तो ये देश में आपदा नहीं आती, लॉकडाउन की स्थिती नहीं आती, अभी इस समय पूरी देश में आर्थिक दिक्ता आने वाली है, मैं मेडल कलास से बिलॉंग करता हूँ, मैं जानता हूँ छे महीने से मेरा बिजनिस बतरी नात में है, वो बंद पड़ा है, और 23 अपरेल से शुरू होना है, और मुझे लाखों रुपे की किष्ट बैंक में भरनी पड़ती है, और हम समझते हैं कि 2-3 महीने हम कमा के बैंक के किष्ट देंगे, अपने जो वहाँ पर बच्चे फोटोग्राफी करते है, या मेरा स्काफ है, या मेरी बिजली है, या मेरा किराया है, या हम लोगों की जिन्दगी चलती है, मेरा घर परिवार चलेगा, वो कैसे चलेगा, अब मुझे समझ भी नहीं आ रहा है, तो ये जिम्मेदारी सरकार की बनती है, अब सरकार को चुना है, तो हम सरकार पर कर रहे हैं सवाल तो चुबेंगे अगर मेरे बच्चों को मैं रोटी देने के लिए काबिल नहीं हूंगा या रोटी देने में अनाका नहीं करूंगा या गैर जिम्मेदारी दिखाऊंगा और बच्चे मेरे पाँख दिखाएंगे और मैं शराप पी के गर में आऊंगा तो मैं आलोचना का पात्र बनूँगा और मेरे जूते पड़ने चाहिए यही मैं सरकार से सवाल उठा रहा हूँ कि आप देश की स्तिती को समझे कि जो उलजकर रहे गई है फाइलों के जाल में गाउं तक वरोशनी पहुँचेगी कितने साल में बूरा बरकत साक्षी है किस तरह से खो गई रम सुधी की जोपड़ी सरपंच की चौपाल में यह अदम गोणवी की कविता है